जोहार साथियों, आप सभी को jharkhand NoteBook चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे गोड्डा जिला में जो टीजीटी और पीजीटी की नियुक्ति को लेकर के किसमें कौन सा विद्यालय में, आदर्श विद्यालय में, इसको लेकर डिटेल वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में सबसे पहले बात किए थे jharkhand NoteBook में। तो हम लोग देख लेते हैं कि किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसीज है, आप अप्लाई कैसे कर पाएंगे और आपको योग्यता क्या होनी चाहिए। अगर हम लोग पीजीटी की बात करें तो हिंदी में टोटल इसमें दो पोस्ट है, इंग्लिश में तीन है, संस्कृत हिस्ट्री, संस्कृत में कोई पोस्ट नहीं है, जियोग्राफी में तीन पोस्ट है। तो ये सारे पोस्ट आपको दिख रहा होगा स्क्रीन में, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसी तरह टीजीटी की अगर हम लोग बात करेंगे, टीजीटी में भी इंग्लिश में चार पोस्ट है, फारसी मैथमेटिक्स में चार पोस्ट है, बायोलॉजी में चार, जियोग्राफी में चार, हिस्ट्री में जीरो है, संस्कृत में इसमें तीन पोस्ट है, इकोनॉमिक्स में तीन है। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें हम लोग तो पीजीटी में टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो गया आपका ट्वेंटी सेवन और टीजीटी की अगर हम लोग बात करें तो टीजीटी में टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो गया थर्टी। तो लगभग लगभग दोनों मिलाकर फिफ्टी सेवन पोस्ट है इसमें। तो अगर आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को करेक्ट करते हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो हम लोग बात कर लेते हैं क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा गया है सबके लिए। अगर हम लोग पीजीटी की बात करें तो पीजीटी के लिए आपको क्या होनी चाहिए, संबंधित विषय जिस विषय में आप अप्लाई करेंगे उस विषय में आपका मास्टर डिग्री होनी चाहिए और साथ में आपके पास बीएड का डिग्री होनी चाहिए। तो डीएलएड वालों को इसमें मौका नहीं दिया गया, ओनली बीएड वालों को ही मौका दिया गया है। तो अगर मास्टर डिग्री है और बीएड है तो आप क्या कर सकते हैं, किसमें अप्लाई कर सकते हैं, पीजीटी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा अगर हम लोग बात करें टीजीटी पोस्ट का, तो टीजीटी के लिए आपके पास क्या होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, संबंधित विषय में जिसमें चयन होना है उस विषय में आपका 45 परसेंटेज अंकों के साथ आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी कि आपके पास स्नातक का डिग्री होनी चाहिए और साथ में आपका बीएड होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, बीएड। तो इसमें भी डीएलएड का कोई मौका नहीं है, ओनली बीएड वालों को मौका दिया गया। अब हम लोग नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की बात कर ले तो उम्र का गणना 21 से 55 साल तक की होगी और उम्र का जो आकलन का गणना होगा 31 दिसंबर 2022 के आधार पर किया जाएगा। आरक्षण के लिए यहाँ जिला स्तरीय नियुक्ति हेतु आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा, तो झारखंड के निवास के अकॉर्डिंग। और आपको इन सारे लाभ लेने के लिए आपको जो है डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए आपके पास डोमिसाइल का और रिजर्वेशन वाला। और आपका सैलरी की बात करें तो पीजीटी वालों को सत्ताईस हज़ार पाँच सौ और टीजीटी वालों को छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपका सैलरी मिलेगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि चयन प्रक्रिया आपका सिलेक्शन किस प्रकार से होगा। सबसे पहले आपको अप्लाई करना होगा, ऑफलाइन अप्लाई एप्लीकेशन है ये, जिसको लास्ट में हम लोग बात करेंगे कैसे करना आपको। चयन प्रक्रिया क्या है कि इसमें एक चयन समिति गठित होगा जो क्या करेगा, आपका इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार करेगा और साथ ही आपका क्लास डेमो टीचिंग होगा, यानी व्यवहारिक कक्षावलोकन होगा और उसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। और चयन समिति का जो भी निर्णय होगा वो अंतिम निर्णय होगा। चयन प्रक्रिया को बिना कारण छोड़िए, ये सब कोई बात नहीं। तो ये आपको क्लियर हो गया, आपका साक्षात्कार होगा और आपके को डेमो टीचिंग लिया जाएगा और आपका सिलेक्शन होगा। अगर हम लोग अप्लाई करने के लास्ट डेट की बात करें तो गोड्डा जिला के लिए 6 फरवरी 2023 तक है लास्ट डेट अप्लाई करने को। इसके लिए आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे ये फॉर्मेट, तो आप godda dot N I C dot in के साइट पर जाएंगे, रिक्वायरमेंट वाला सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए अगर हम लोग शुल्क की बात करें, फ़ी की बात करें, तो सौ रुपया है आपका अनुसूचित जाति जनजाति श्रेणी के अभ्यर्थी के लिए फिफ्टी रुपीज़ और बाकी के लिए सौ रुपीज़, यानी एस सी एस टी के लिए फिफ्टी एंड बाकी कैटेगरीज के लिए हंड्रेड रुपीज़ का रखा गया है। ये जो आपको दिख रहा होगा ये फॉर्म आपको भर के भेजना है। सारा डिटेल्स में आपको इस पीडीएफ को पढ़ेंगे आप बेहतर तरीके से तो क्लियर हो जाएगा आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो कंप्लीट डिस्क्रिप्शन आपको दिए इस वीडियो के थ्रू। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आगे भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, so that you can get information on time. आपको समय पर जानकारी मिलना बहुत ही इंपॉर्टेंट है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। That's all for today. Thank you for attending the session. Again Johar Jharkhand.